नमस्कार मेरे चैनल में आप सभी लोगा बहुत-बहुत सागत है आज के अब लगा कहीं से स्टार्ट करेंगे अभी हो रहा है सुपह का आट बज कर बीस मिनट होने वाले हैं आज कबला कहीं सी स्टार्ट करेंगे और माही आज सोक नहीं उठिया उसका तब यह ठीक नहीं है तो सोई है और मैं नहांदो करा गई हूँ तो चलिए नास्ता वस्ता बनाते हैं दूद आ चुका है हम लोगों का देने के लिए आते हैं एकटो अंकल सुबह सुबह ला देते हैं कभी-कभी लेड भी हो जाता है और मैं इधर चाय चला दे रहे हूँ माही ना काला वारा चाय पसंद नहीं करती है तो उसके लिए दूद चाय बनाना पड़ता है जब भी दूद नील ला देती हूं तो काला वाला चाय नहीं पिऊंगे बोलती है उसी के लिए ना दूद आने तक इंतिजार करना पड़ता है कभी कभी वो अंकल को लेट हो जाता है तो आ गया है मैं चला दी चाय आँ पीड़ी बना लेंगे अब लोग चीला रात को मैं चावल फुला लेती हूं और पीश कर बना लेती हूं चीला नहीं तो मैं जो बनाई रहती हूं चावल और उड़त का पाउडर उसी से बना लेती हूं उसको भी थोड़ा ग्राइन कर लेने से अच्छा रहता है अच्छा चीला बनता है देखिए चावल को ग्राइन कर लिए हूँ मैं बना लेंगे चीला अदिकतर हम लोग चीला ही खाती हैं ज्यादा तला बुनावान ही खाती हैं चीला ही पसंद करती हैं ज्यादा तर चाए बन गई मेरी चीले का बैटर भी तयार है बना लेंगे चीला चाय को अलग कर लेंगे ढग कर और बना लेंगे चीला मैं थर्मा सुरुपस नहीं रखती हूँ ऐसे ही सस्पैन में ही रहता है चाय और एक ही साथ पुरी फैमिली चाय नास्ता कर लेते हैं गर्मा गर्म तो थर्मस प्लास या कुछ में रखना नहीं पड़ता है अज़र बनना लूंगी चीला फिर कर लिंगे मुझना आस्ता सब एक साथ और चीला को नो गर्मा गर्म न खाओ तो अच्छा भी नहीं लगता है वैम पहरे भी भुषoureगी थी अम लोग गर्मा गर्मी क grilled भी खाते हैं और जो भी नहीं रहता है ये लेट में खाती है उसके लिए बैटर ही रख देते हैं बाद में बना लेते हैं जब वो लोग खाते हैं तब इसी तुरह से ही यूच करते हैं और देखि यह देल प्रस के कह बाएँ मैं को माकर देखने तो दीए माई को देखने तो मचीला बना रही थी माही रोने लगी तो मैं बना दे रही हूं 김 मैं शक्वर करना ओना भेवे इसमिला रही थी टाप सब्सक्रीन उ कारे povo करते हैं लिकलता है इसा ही पिखरता नहीं है यह आप लोग भी करीदो निशंकोच पुछ नास्ता तैयार हो गया नास्ता करके फिर बात करेंगे हमारी यहान बहुत सारा कुमड़ा प्राता तो उसको तोल रहे है मेरे पापा जब बंदर आ रहे हैं उसको खिशका दे रहे हैं और उसी से चलांग लगा अधी पापा को उसके चाजर को बलतो हुम नहीं तोले तूम हार आ एह थो मेरे पापा ऊपर सड़कर उसको तोड़ देगे देखते हैं कैसे कुमड़ा तोड़े मेरे पापा और हट्र से भी आ गए हैं साख साथ sonjali éka तो छलो देखते हैं क्या क्या साख साथ आया एह ह पुम्हा तोड़ेंगे अब भी मेरी बेटी लोग पाव भाजी बना रहे हैं उसका भी थोड़ा रेसिपी दे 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 लेंगे चलिए हट्री से आगे देखिए ये साख सब्जी लाए हैं टमाटर भिंडी ग्मार पल्ली और गोभी मूली अरधर आगे सर जीव झेर कंभणा तोलने के लिए को है मैं कब है है बहुत बड़ा बड़ा कुम्हा पला है लेकी और भालती के लाने के लिए मिरे पता जीरे रहे हैं उपड़ देखिए पहला थोड़े हैं बड़ा बड़ा हुआ है इस बार का और वंदर न सारे अलबेस्टर हमारी तोड़ दिये हैं कुम्रा भी तोड़ दे रहे हैं गिरा कर नीचे और बेल भी अब सुपनल लगा है तो तोड़ के रख देंगे बाद में बनाएंगे बड़ी अभी तो बड़ी नहीं बनाएंगी यह महिना नहीं बनाते हैं बड़ी का बढ़ा है कुम्रा और हमारे अलवेस्टर को भी न बंदर लुग तोड़ दिये हैं इकदम से साबुन पीड़ है अमरी पिछाड़ी में तो उसी में चड़ जा रहे है और अलवेस्टर में एकदम चलांग लगा रहे हैं तो टूट जा रहा है बंदर लुग बहुत नुपसा हो रहें एक एक अल्वेस्टर के सीट को 1200 रुपए पड़ रहा है और आके तोड़ दे रहें फिर लगाना मुश्किल है जिसके पास पैसा नहीं है कहां से दुबारा लगाएगा इसलिए जंगल मत ही काटें अपना घर को अच्छा रखें उनका भी घर अच्छा रहने दें उ दूससे पहले आप लोग सजग हो जाओ कि अपना घर बचाने के लिए उनका घर भी आप छोड़ दो बारी नुकसान उठना पड़ेगा ने तो सभी को अचपर तो नहीं बच रहा है चपर नहीं बच रहा है इसलिए हम लोग अलबेश्ट लगाए हैं चपर अलग करके एक महिना नहीं जा रहा है चपर तोड़ दे रहे हैं वोग एक पानी आया तो एकदम घर गिला गिला हो बढ़ा ने वाद चलांग लगा रहा है तो नीची आ कर गिर रहा है और फड़ जा रहा है और भी गाजर शिम्डा मिर्चा हरी मीर्च प्याज टमाटर को पाट के रखे हैं आलो को बाल रहे हैं और गोवी को देखिए कीड़े युडी रहते हैं तो हल्दी वाली पानी में इसको डाल दिये हैं काटकर इस तरह से आप लोग भी करना इधर सब को तयार करके रखे हैं अद्रग भी डाल दिये हैं रिमेट के साथ बनाएंगे इसका पावाजी बनाएंगे पावाजी के लिए देखे सब्जियां तो तयार करके रखे हैं लोग और ये डालेंगे इसमें अमुल बटर डालदी है अमुल बटर आजा है और इसमें चुट़ा सारे सब्जियों को मिलाते हुए बटर में फ्राय कर लेगी थोड़ा सा और फीज इसमें बनाएंगे पाव का भाजी कहिए या सब्जी कहिए पाव के लिए जो मसाले वाली सब्जी रहती है वही बना रहे हैं लोग जो भी मन करता है लोग बना कर खा लेते हैं गाजर, सिमला, मीर से सब मंगाई हैं गोभी भी लगता है इसमें सारे सब्जियां काटकर साप करके दोकर रखी थी और सब्जी को डालती हुए फ्राय कर ले रही है बहुत ही अच्छा लगता है पाव भाजी देखिए एक एक करके फ्राय करती जा रही है उसको मिलाती जा रही है एक साथ भी डाल देने से अचा रहता है देखिए यह गाजर यह ट्रमाटर और गोभी को धाकर रखे हैं हल्दी वाली पानी में उसको भी डालेगी थोड़ा फ्राय कर लेने के बाद सारी सब्जियों को थोड़ा फ्राय करके बस अच्छे से गलने तक पकाना है मैस कर लेंगे बाद में अच्छे से पक जाने के बाद देखिए को भी हाँ डाल रही है इसको अच्छे से पकाना है और फिर पाव भाजी मसाला डाल कर त्यार करना है मैं पूरा वीडियो नहीं डाली हूँ मैं इसका रेसिपी का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूगी आई पटम में भी डाल देंगे देखे लेना आप लोग पाव भाजी की रेसिपी आप लोग अगर देखना चाहते हैं तो अच्छे से उसमें रेसिपी का वीडियो डाला है बनाया हुआ है और ये तियार होगी अमरे पाव भाजी वीडियो को जरूर देखना क्या खाएगी बोल अभी अभी माही क्या खाएगी बोलो बोलो पाव भाजी बोलो पाव भाजी में जैसे खाना खाते हैं मोबेल में बैसे खावे खाना वाला वीडियो देखती है मोबेल में बहुत अच्छा लगता है उसको देखना तो होई बोल रही है अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, सेर और कमेंट जरूर करना हमने चैनल पर नहीं है तो सिस्क्राइब कर लेना बेल आपन को दबाना ना पुलना ताकि हमारे नएम वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके